अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel. मैं हूं मिसबा दानिश, आप देख रहे हैं Kitchen With Misbah Danish. आज हम बनाने जा रहे हैं peanut brownie, जिसके लिए हमें अज्जा चाहिए one cup maida, three fourth cup powder sugar, half cup oil, half cup milk, one egg, two tablespoon cocoa powder, one teaspoon baking powder, थोड़ी सी पीनट्स ब्राउनी के ऊपर डालने के लिए, one teaspoon vanilla essence, three tablespoon peanut chop की हुई। अब हम एक पतीला लेंगे, इसमें नमक बिछाकर एक स्टील का बर्तन या फिर स्टैंड रखकर तैयार करने तक हम इसे प्रीहीट होने के लिए रखते हैं। अब हम एक बाउल लेंगे, इसमें हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करेंगे। ड्राई इंग्रेडिएंट्स मिक्स हो चुके हैं। अब हम एक बाउल लेंगे, इसमें हम एक अंडा तोड़ के डालेंगे। अंडे को हम अच्छी तरह बीट करेंगे। अंडे को हमने बीट कर दिया है। अब हम इसमें ऑयल डालेंगे। अंडे और ऑयल को हम अच्छी तरह बीट करेंगे। अब हम इसमें थोड़ी थोड़ी करके शुगर ऐड करेंगे और बीट करते जाएंगे। अब हम इसमें मज़ीद शुगर ऐड करेंगे। अंडा और शुगर हमारे अच्छी तरह बीट हो चुके हैं। अब हम इसमें मिल्क ऐड करेंगे। साथ ही हम इसमें वनीला एसेंस ऐड करेंगे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके ड्राई इंग्रेडिएंट्स ऐड करते हैं।
अब हमारा बैटर तैयार हो चुका है। अब हम इसमें चॉप की हुई पीनट्स ऐड करेंगे और इनको मिक्स करेंगे। पीनट्स मिक्स हो चुकी हैं। अब हम इस बैटर को मोल्ड में ट्रांसफ़र करेंगे। मैंने अब एट इंच वाला मोल्ड ले लिया है। इसको ऑयल के साथ ग्रीस कर दिया और साथ ही इसमें बटर पेपर को भी डाल दिया है। अब हम इसमें बैटर को ट्रांसफ़र करेंगे। बैटर हमने ट्रांसफ़र कर दिया। अब हम इसे टैप टैप करेंगे ताकि इसमें जो बबल्स है वो निकल जाए। अब हम इसके ऊपर पीनट्स को रखेंगे। अब हम इसे बेक होने के लिए रखेंगे। पतीला हमारा प्री हीट हो चुका है। अब हम इसमें ब्राउनी को बेक होने के लिए रखेंगे। अब हम इसको बीस से पच्चीस मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर बेक करेंगे और साथ ही हम इसके ऊपर एक भारी चीज़ भी रखेंगे ताकि इसमें से स्टीम बाहर ना आए। पच्चीस मिनट्स गुजर चुके हैं। अब हम ब्राउनी चेक करेंगे। ब्राउनी हमारी रेडी हो चुकी है। अब हम इसे पतीले में से निकालेंगे। अब हम इसे ठंडा होने देंगे। जब ठंडा हो जाएगा तो तब हम इसे मोल्ड में से निकालेंगे। अब ब्राउनी ठंडी हो चुकी है। अब हम इसे मोल्ड में से निकालते हैं।
अब हम साइड से नाइफ के साथ अलग करेंगे। लीजिए, मज़ेदार peanut brownie तैयार हो चुकी है। अब हम इसके पीसेस काटते हैं। लीजिए, मज़ेदार सी peanut brownie तैयार हो चुकी है। देखिए कितने मज़े की बनी है। आप भी इस रेसिपी की ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, इससे आपको मेरी हर न्यू आने वाली वीडियो मिलेगी। Thank you. अल्लाह हाफिज़।